हेलो दोस्तो आज हम बनाने वाले हैं सुगर सिरब हम स्पंज को सोक करने के लिए सुगर सिरब बनाएंगे सुगर सिरब बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक पैन लिया है उस पे हम one fourth cup चीनी डालेंगे और half cup water डालेंगे तो यहाँ पर मैंने दरदरी कुटी हुई इलाइची डाली है जिससे की सुगर सिरप का फ्लेवर और भी बढ़ जाएगा तो याद रखिए दोस्तों हमें इससे चाशनी की तरह नहीं बनाना है हमें इससे बस एक बॉयल देना है आप देखिए ये पानी के फॉर्म में ही है हमें इससे बस एक तरीके से मेल्ट करना है इससे जादा कुख नहीं करना है जैसे ही इसमें एक उबाला आजाएगा हम इससे निकाल लेंगे फिर इससे थंडा करकर हम केक पर यूज करेंगे अब आप इसे किसे भी केक पर यूज कर सकते हैं आज के लिए इतना ही बाई